सो हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। और सबसे पहले इस वीडियो को पूरा सुनिएगा, उसके बाद ही अपने कमेंट्स जो हैं रखिएगा। कल जो है झूठी ने दो लाइव की थी। एक पहली लाइव की जिसमें खाली लोगों को बेवकूफ़ बना रही थी, मैं भी बताऊंगी मैं बताऊंगी, लेकिन कुछ बता नहीं पाई बेचारी। उसके बाद फिर इसने सोचा अरे यार इससे तो काम ही नहीं बना, अभी तो भाई सब्सक्राइबर भी नहीं बढ़े, 163 भी नहीं हुए मेरे तो, तो चलो दूसरी लाइव क्यों ना की जाए, उससे जो है बढ़ेंगे। और पता नहीं किस चीज़ का ये फ्रस्ट्रेशन जो है अपनी ऑडियंस पे कल निकाल रही थी। मैडम बोलती है कि जो विधवा औरत होती है ना, उनका कोई कैरेक्टर नहीं होता, उनको लोग ऐसे नोचते हैं, उनको लोग गलत बोलते हैं, लोग विधवा औरतों को जो है कैरेक्टर लेस बोलते हैं। तो यहाँ पे यार और भी बहुत सारी लेडीज़ ऐसी हैं, है ना, जिनके अपने चैनल बने हुए हैं, उनका कमेंट सेक्शन कभी आप जाके देखो कि उनके कमेंट्स में क्या कभी ऐसे कमेंट्स आते हैं जैसे कि इसकी वीडियो के नीचे आते हैं। तो यहाँ पे गलती किसकी है और ये सभी लेडीज़ को एक जैसा क्यों समझती है? पहली बात बात ये कि सबको साथ लेके इसको चलने की क्या ज़रूरत है, सबका नाम ये क्यों लेती है, ये भी ऐसी वो भी ऐसी, सब सब विधवाएं ऐसी होती हैं, समाज उनको ऐसे देखता है। तो भाई बहुत सारी लेडीज़ ऐसी है ना जो अपने दम पे पता नहीं क्या से क्या कर गई हैं, ठीक है, और उनका करेक्टर भी बिल्कुल क्लियर है, है ना। और समाज उन्हीं लेडीज़ों को गलत बोलता है जो गलत दिखती है, और इसमें विधवा या शादीशुदा होने की वो नहीं है। भाई अगर कोई शादीशुदा औरत है और वो कहीं पे अगर उसका अफेयर चल रहा है तो उसको समाज नहीं बोलेगा, बिल्कुल बोलेगा, बिल्कुल बोलेगा। किसने नहीं सुना भाई, एक बताओ, आस पड़ोस में देख लो आप, कहीं देख लो, या कितनी जगह ऐसा सुनने को मिल जाता है भाई फलाने की जो घरवाली है ऐसे ऐसे हमने वहाँ पे देखी थी तो नाम ख़राब हुआ ना, करेक्टर ख़राब हुआ ना, तो इसमें विधवा या शादीशुदा कहाँ से आ गई। दूसरी बात ये ऐसे बोलती है कि भाई यहाँ पे ना अगर कोई आदमी अगर चार पांच औरतों को लेके चलता है ना तो उसको कभी कुछ नहीं बोलेंगे, उसको तो वाह वाह करेंगे, अरे वाह भाई क्या मज़े हैं तेरे, तो ये है। जी नहीं, अरमान मलिक का नाम सुना है कभी तूने? सुना होगा है ना, बहुत बड़े यूट्यूबर हैं, तो उनकी तीन तीन शादी हुई है, उनको आज तक इतनी ज़्यादा हेट मिलती है आज तक, और जब तक वो शायद यूट्यूब पे रहेंगे तब तक उनको हेट मिलेगी, क्योंकि उन्होंने तीन शादियां की हैं। यहाँ पे जो है ना औरत, आदमी, विधवा, शादीशुदा, ये सब तो ना ये फालतू की बकवासबाजी जो है बहुत हो चुकी है, ये सब मत करा कर, सिर्फ अपनी बात किया कर अगर कभी भी आती है कि क्या हुआ तेरे साथ क्या नहीं हुआ। और दूसरी बात ये कि मेरे को पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि इसने ये बात जो है खुद बनाई है, क्योंकि ना बहुत सारी बातें ऐसे हैं इसकी वीडियो से आप रिलेट कर लो या इसकी लाइव से, जो मैं आपको बताती हूँ। कल इसने एक वीडियो डाली थी, सब नहीं, सबसे पहली बात तो इसने वीडियो में ये बोला था कि मेरी मम्मी तीन साढ़े तीन बजे मेरे घर आ गई। बताओ बताओ आप लोग समझ रहे हो ना, समझ रहे हो ना क्यों आई मेरी मम्मी, क्यों आई? अरे भाई हम क्यों समझेंगे, पहले बताना क्यों आई तेरी मम्मी। इसने रीज़न ये बताया कि भाई हुआ क्या था कि मेरे पीरियड आए हुए थे, है ना, इसने यही चीज़ बताई, आप लोगों ने सुना कि इसके पीरियड आए हुए थे। तो इसकी इसने क्या किया, कि वॉशरूम ये गई और वहाँ पे कुछ जो है ड्रॉप्स इसके पीरियड्स के जो है वहाँ पे लग गए। पहली बात तो ये इतनी हाई अनहाइजीन लेडी है, पूछो मत। ऊपर से ये स्टार्ट करने वाली है टिफ़िन सर्विस, है ना। कोई इसकी ऐसी लाइव या ऐसी वीडियो देख के कैसे कोई टिफ़िन ले लेगा। दूसरी बात ये कहती है कि मेरी मम्मी ने उसी पोर्ट पे जो है मेरे बेटे को वहाँ बिठा दिया और रात को मेरी मम्मी एकदम से डर गई और भाग के आई और मुझे बोलने लगी कि ऐसे ऐसे हो गया था, मैंने बच्चे को बिठा दिया, कहीं बच्चे को इन्फेक्शन ना हो जाए। तो जायज़ है ना तेरी मम्मी की, तेरी मम्मी अगर केयर कर रही है तेरे बच्चे की और उस चीज़ में वो तो जायज़ है, वो तो करती है तेरे बच्चे की केयर, क्योंकि तू नहीं करती। ये भी हो गया कि इसकी मम्मी ने बिठा दिया, फिर इसकी मम्मी इसको बोलने लगी तुझे एच आई वी है। लेकिन आप लोगों ने अगर लाइव देखी होगी तो ये इसने क्या किया था कि मंदिर के पास जाके जो है कसम खा रही थी। जब एक बात बता, तेरे पीरियड आए हुए हैं, ठीक है, किसी भी औरत के अगर पीरियड आते हैं तो क्या वो मंदिर के आसपास भी घूमती फिरती दिखती? इवन तुलसी हो गई, बहुत पवित्र पौधे हमारे घर में होते हैं, उनके आसपास भी नहीं जाते। ये वहाँ जाके कस्में खा रही है, भगवान की कसम कि आज तक मैं किसी के साथ जो है फिजिकल नहीं हुई, मैं ये नहीं हुई। अरे तू कम से कम तेरे को इतने मैनर्स नहीं। फिर दूसरी बात एक और बताती हूँ, इसने एक वीडियो बनाई थी जहाँ पे सब्सक्राइबर सर को दिखा रही थी कि आओ मैं आपको दिखाती हूँ, उनकी जो है टांगे दिखा रही थी खाली, देख लो ये हैं सब्सक्राइबर सर। ये उस वीडियो में भी जो है मंदिर गई थी, हनुमान जी के सामने खड़ी थी। एक बात बताओ यार, किसी भी औरत के पीरियड आते हैं तो क्या वो हनुमान जी के पास चली जाती है या मंदिर चली जाती है, मंदिर के आगे खड़ी होकर कस्में खाने लग जाती है? कोई करता है क्या ऐसे नीच काम? तो मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लगा कि ये जो इसने कल लाइव की थी ना, मन घड़ंत जैसे कहानी बनाते हैं ना, उस तरीके से इसने की थी, क्योंकि न, मुझे नहीं लगता कि इसके पीरियड आए होंगे और उसकी मम्मी इसको चेक करने गई होगी। मान लो अगर इसकी मम्मी वहाँ चली भी गई उस बच्चे के लिए या इसके लिए, तो इसकी माँ ने कौन सी इतनी बड़ी गलती कर दी, ये बताओ। वो माँ है, ठीक है, और ये कहती है ना कि मेरी माँ बाप को मेरे ऊपर विश्वास नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं, तो भाई जो माँ बाप पैदा करता है ना अपने बच्चे को, उससे ज़्यादा कोई नहीं समझ सकता अपने बच्चे को, है ना। अगर किसी का बच्चा होगा उसकी माँ या बाप ही मतलब कमी या उसके अंदर जो खूबियाँ हैं एक माँ बाप को ही ज़्यादा पता होंगी, ना कि किसी और को। तो इसलिए तेरी माँ शायद चेक करने आई होगी। ऊपर से जो है सोशल मीडिया पे माँ को ही इसने बदनाम करना है हमेशा की तरह, जैसे ये शुरू से करती आ रही है। फिर ये बोलती है मेरी मम्मी झूठ बोलती है। बहुत सारी चीज़ें इसकी वीडियो में ऐसे देखने को मिले जो इसकी मम्मी ने बोला है और वो चीज़ें सच हुई हैं। आप में से किस किस लोगों को लगता है कि भाई ये वाली कहानी इसने झूठी बनाई, और अगर झूठी नहीं भी बनाई तो ये पीरियड में मंदिर कैसे चलेगी, इसके पीरियड्स आए हुए थे। तो इसने जो है अपने पास्ट को लेके बातें करी कि मेरा किसी के साथ फिजिकल रिलेशन नहीं रहा, ये रहा वो रहा। यार कौन पूछ रहा है तुझसे यूट्यूब पे? क्या किसी यूट्यूबर को आपने सुना है कि कभी वो इस तरीके की बातें करता हो, कभी आप लोगों को इस तरीके की बातें बताता हो कि मेरा किसके साथ रिलेशन रहा है किससे नहीं? उनका काम सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे व्लॉगिंग करना होता है, इससे फालतू कुछ नहीं होता, ठीक है। एक अच्छा सा व्लॉग बनाया, आपको इन्फ्लुएंस किया, कुछ सिखा रहा है अपने व्लॉग में, वो चीज़ व्लॉगिंग बोली जाती है, ना कि ये बेफालतू की बातें कि किसके साथ तू रिलेशन में रही, क्या तेरा कब प्रेग्नेंट हुई कब नहीं हुई, कोई नहीं पूछ रहा। और फिर उसके बाद अपनी सारी बातें बता के यहाँ पे जब लोग इसको कमेंट करते हैं तो ये बोलती है कि मेरे ऊपर लोग सवाल जवाब कर रहे हैं, मेरे करेक्टर के ऊपर बोल रहे हैं। अरे भाई बता भी तो तू खुद रही है, कोई दूसरा इंसान थोड़ी बता रहा है।
और रही बात देखिए इसके फ्रस्ट्रेशन की, कल इसने अपनी ऑडियंस पे इतना फ्रस्ट्रेशन निकाला है ना, जैसे पता नहीं कितनी ये दुखी हो, कितना लोगों ने इसको क्या कर दिया। ये परेशान अपनी माँ से थी, लेकिन इसने गुस्सा सारी अपनी ऑडियंस पे निकाला। वो ऑडियंस जिसके कारण आज तेरे ये दो फ्लैट बने हैं, वो ऑडियंस जिसके कारण तू आज टिफ़िन सर्विस और ना जाने कितने ही पैसे यहाँ से कमा चुकी है, उन लोगों को तो उल्टा सीधा बोलती है ना। कहीं ये जो तेरे हेटर्स है ना, जो जिनको तू अपने हेटर्स बोलती है, जिनको तू बोलती है, वो कहीं ना कहीं तेरे को सही रास्ता दिखाते हैं, लेकिन तू उस पर कभी चलती नहीं है। और हमेशा से इसके ये रहता है कि जब भी इसके व्यूज़ नहीं आते, या तो ये माँ को बदनाम करने बैठ जाती है या फिर जुबिन जी को ले आती है बीच में, मैं जुबिन जी के लिए गाना लिख रही हूँ, जुबिन जी आप सुनिए, ये करिए वो करिए। फिर उसके बाद जब लोग इसको कमेंट करते हैं तो जुबिन जी को भी जो ये भगा देती है, यहाँ कम्युनिटी में लिख देती है या फिर शॉर्ट्स के ऊपर लिख देती है ये तो मैं अपने पति को याद करके रो रही थी। अरे तो पति की फ़ोटो लगाना यार, जुबिन जी की फ़ोटो क्यों लगा रही है, उनको क्यों तो इतना परेशान कर रही है किसी सेलिब्रिटी को। जब भी इसको गुस्सा आता है या तो ये ससुराल वालों की इतनी बुराई करती है, फिर उसके बाद जो है अपने मायके वालों पे आ जाती है कि मेरा आज के टाइम में किसी से कोई रिश्ता नहीं है, चाहे वो मेरे भाई हो, पास में चाहे कुछ भी हुआ हो, मुझे लोगों ने बहुत बदनाम किया है, घर वालों ने बदनाम किया है, ससुराल वालों ने बदनाम किया है। भाई ऐसी कौन सी लड़की होगी जो अपनी सास को या अपनी माँ को ये सब चीज़ें बताएगी कि शादी से पहले जो मेरा हस्बैंड था, ठीक है, वो मेरे रूम पे आता था, हमारा जो है फिजिकल रिलेशन रहता था। कहते हैं ना कि अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मार, वो कहते हैं कि आ बैल मुझे मार, वो चीज़ें वो हरकतें इसने ऑलरेडी खुद कर रखी हैं। ऊपर से ये बोलती है कि मेरे ऊपर मेरे ससुराल वाले गंदे गंदे जो है इल्ज़ाम लगाते हैं, लेकिन आज तक वो वीडियो शायद इसकी यूट्यूब पे पड़ी हुई है जहां इसने बोला था या इसकी सास ने बोला था कि हाँ मैं कैसे जाट के साथ तेरी शादी करा दूं, मतलब शादी करने के लिए तो बेताब थी उस टाइम पे, ये इन सब चीज़ से मुकर नहीं सकती। उसके बाद बात आ जाती है स्नैपी गर्ल सपना चौधरी की कि मेरे को भी सपना वाली बीमारी हो गई। यार किसी को तो छोड़ दे, उसको तो छोड़ दे कम से कम, जो अपने ढंग से बच्चे पाल रही है, इज्जत से रोटी कमा रही है, खा रही है, उसको तो छोड़ दे, उसके जैसी बीमारी होगी। अब लोग सोचेंगे भाई उसको ऐसी क्या बीमारी है कि हमें नहीं पता, आज तक हम उतनी ब्लॉगिंग उसकी देखते हैं, उसने कभी नहीं बताया, हम देखें। मतलब एक अगर जिसको बोलते हैं ना कि एक आइज़ वीक हो गई, उसको ये बीमारी का नाम दे देती है और साथ में दूसरे इंसान को भी लपेट लेती है। तो आप लोगों का क्या कहना है इस वीडियो के बारे में, आपको क्या लगता है कि क्या सच है क्या झूठ है? क्या इसके अगर पीरियड आए थे तो ये मंदिर कैसे चलेगी? दूसरी बात, अगर इसके पीरियड आए थे तो इसकी मम्मी चेक क्यों करने आ गई? सभी आप लोगों की राय हो कमेंट के जरिए ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए। सो बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।